Hey guys welcome to my channel. दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं Oreo biscuit से बहुत ही यूनिक मज़ेदार रेसिपी। Oreo biscuit से तो आपने बहुत कुछ बनाया होगा, जैसे कि आइसक्रीम हो गया, केक हो गया, सब कुछ बनाया होगा, लेकिन ऐसी रेसिपी आपने कभी नहीं बनाया होगा, ना ही कभी खाया होगा। तो मैं लेके आई हूँ आपके लिए बहुत ही यूनिक एंड Tasty recipe. तो चलिए आज का रेसिपी हम शुरू करते हैं। सबसे पहले दो पैकेट Oreo biscuit ले लेना है, उसको हम खोल के ऐसे बाउल में डाल देंगे। उसके बाद Oreo biscuit की जॉइंट को हम सेपरेट करेंगे। देखिए ऐसे निकाल देना है। फिर ये जो वाइट सो क्रीम है वो हमें इससे अलग करना है। वो भी ऐसे, या तो आप स्पून के सहारे या ऐसे ही नाइफ़ के सहारे आराम से इजीली आप ऐसे इसको सेपरेट कर देना है। देखिए ऐसे निकल गया। अब हमने सारा Biscuit और क्रीम अलग कर दिया है। अब हम ये biscuits को अलग से ग्राइंड करेंगे और ये क्रीम को भी हम अलग से ग्राइंड करेंगे। अलग-अलग दोनों ग्राइंड करेंगे। क्रीम में थोड़ा सा दूध मिला के ग्राइंड करेंगे। सबसे पहले ग्राइंडर का जार लेंगे, उसमें ये सारा Biscuit हम डाल देंगे। उसके बाद इसमें हम बस एक ही इंग्रेडिएंट ऐड करेंगे, वो है चीनी। बस वन स्पून चीनी ऐड करना है और इसमें कुछ भी हमें ऐड नहीं करना है। अब बस हमें इसे ग्राइंड करना है। Biscuit को हमने ग्राइंड कर दिया है। देखिए ऐसे ही पाउडर के फॉर्म में होना चाहिए। अब बस हम एक प्लेट ले लेंगे, इसमें ये सारा जो Biscuit पाउडर है ये इसमें ऐड कर देंगे। उसके बाद मैंने यहाँ पे थोड़ी सी Dry fruits लिया है, आपके पास जो भी Dry fruits अवेलेबल हो आप ले लेना। मैंने बस काजू बादाम लिया है। अब हम इसको क्या करेंगे, थोड़ा सा क्रश कर लेंगे, छोटे छोटे टुकड़े में से काटेंगे। इसलिए मैंने यहाँ पे ये चॉपर ले लिया, चाहे तो आप हाथों से भी काट सकते हो। Dry fruits भी हमारा अच्छे से चॉप हो चुका है। देखिए इतने बारीकी से ऐसे छोटे छोटे टुकड़े में काटना है, आप हाथों से भी इजीली काट सकते हो। देखिए ऐसे ही होना चाहिए। अब ये Dry fruits को हम Biscuit पाउडर में ऐड कर देंगे। आपको Dry fruits जितना चाहिए कम ज़्यादा आप उतना ऐड कर सकते हो। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे दूध। दूध को पहले गर्म करके इसको ठंडा कर दीजिएगा, बहुत ही कम गर्म होना चाहिए। इसमें हम ऐसे थोड़ा-थोड़ा ऐड करके इसका एक डो बना के तैयार करेंगे। जैसे आटा गूंदते वक्त पानी थोड़ा-थोड़ा डाल के एक डो बनाते हैं, वैसे ही इसमें दूध थोड़ा-थोड़ा डाल के हम इसका एक डो बना के तैयार करेंगे। अगर आपके पास दूध अवेलेबल ना हो तो अमूल पाउडर होगा, तो अमूल पाउडर को हम क्या करेंगे, जो मिल्क पाउडर होता है उसे हम थोड़ा सा गर्म पानी में डाल के इसे उसे दूध जैसा बना के हम इसमें ऐड करके एक डो बना सकते हैं।
दूध एक साथ ना डालें, ऐसे ही थोड़ा थोड़ा दूध डाल के हम इसका एक डो बना के तैयार करेंगे। इसमें बहुत ही कम दूध यूज़ होता है। देखिए हमारा डो बन के तैयार है। अब हम क्या करेंगे, इसको थोड़ी देर के लिए सेट होने के लिए रख देंगे। देखिए एकदम परफेक्टली डो बन के तैयार है। ऐसे ही होना चाहिए। अगर दूध ज़्यादा डल जाए तो थोड़ा सा Biscuit पाउडर इसमें ऐड कर दीजिएगा, फिर ये सेट हो जाएगा। कुछ देर बाद हमारा ये Biscuit सेट हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, इसका एक छोटा छोटा टुकड़ा करके ऐसे पहले राउंड बना के फिर हम इसको ऐसे लंबाई में खींचते हुए ऐसी शेप दे देंगे। आप अगर कोई और शेप में बनाना चाहते हो तो आप वो भी बना सकते हो, आपकी मर्जी भाई। और हम ऐसे ही ये सारा बना के तैयार करेंगे। ऐसे ही थोड़ा गोल करके फिर इसको थोड़ा सा ऐसे लंबाई में खींचते हुए लेंगे, फिर हमारा ये बन गया। अब हम क्या करेंगे, इसको और थोड़ा सेट करने के लिए हम ऐसे दोनों कर्नर को ऐसे थोड़ा थोड़ा दबा देंगे। तो दोस्तों अगर आप मेरे इस channel पे नए आए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले। मैं ऐसे ही आपके लिए बहुत ही यूनिक, डिफरेंट और टेस्टी मज़ेदार रेसिपी लेके आऊँगी। और अगर ये रेसिपी आप सबको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करना बिल्कुल भी ना भूले। और ये रेसिपी घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए दोस्तों, बहुत ही यूनिक और Tasty recipe है, आपको बहुत ही पसंद आने वाला है। तो हमने ये सारा बना के तैयार कर लिया है। अब हम कोई भी बर्तन या बाउल ले लेंगे। ये जो वाइट क्रीम हमने निकाल के रखे थे वो हम इसमें ऐड कर देंगे। अब हम इसमें थोड़ी सी दूध मिलाएंगे, ज़्यादा नहीं, बस थोड़ा सा ही दूध चाहिए। और इसको अभी हम ग्राइंड कर लेंगे और कुछ इसमें ऐड नहीं करना है। ये ग्राइंड हो चुका है, एक पतला बैटर बनके तैयार है। अब हम कोई भी बर्तन ले लेंगे। मैंने यहाँ पे एक छोटा सा कढ़ाई ले लिया है। उसके बाद ये जो हमने क्रीम ग्राइंड करके रखे थे ये इसमें हम ऐड कर देंगे। ये क्रीम कढ़ाई में ऐड करने के बाद हम गैस के फ्लेम को हाई कर देंगे। उसके बाद हमें इसको लगातार ऐसे चलाते रहेंगे। थोड़ी देर के लिए हम ऐसे ही इसको चलाएंगे, ये थोड़ा सा और भी थोड़ा गाढ़ा हो जाएगा। उसके बाद हम ऐसे कोई भी छोटी सी कटोरी में थोड़ा सा पानी लेंगे। इसमें हम आधा स्पून से भी कम Custard powder ऐड कर देंगे। अब बस हमें इसको अच्छे से मिला देना है, जैसे गुठलियाँ ना पड़े, बस ऐसे मिला देना है। फिर हम कस्टर्ड पानी को इसमें ऐड कर देंगे और इसमें ऐड करके हमें लगातार इसको चलाना है।
गैस का फ्लेम हाई पे ही होना चाहिए। अब हम हाई फ्लेम में इसको ऐसे ही लगातार चलाते रहेंगे। इसमें हमें कुछ भी ऐड नहीं करना है, ना ड्राई फ्रूट्स ना शुगर, कुछ भी ऐड नहीं करना है। बस इसमें थोड़ा सा Custard powder ऐसे डाल के बस इसको ऐसे ही चलाते रहेंगे। पूरा गाढ़ा होने तक हम इसको ऐसे ही चलाते रहेंगे। भाई Custard powder मिला है तो ऑब्वियसली जल्दी गाढ़ा हो जाएगा और इसका फ्लेवर भी जो आएगा ना मस्त आएगा। तो देखिए ये कितना गाढ़ा होते जा रहा है और भी हम इसको अभी पकाएंगे कुछ सेकेंड तक, फिर हमारा ये बनके तैयार हो जाएगा। तो कुछ सेकंड बाद देखिए दोस्तों हमारा क्रीम एकदम परफेक्टली तैयार है। अब बस इससे ज़्यादा नहीं पकाना है हमें। अब ये जो हमने तैयार करके रखे थे इसके ऊपर ये क्रीम हम अभी लगाएंगे। अब हम कोई भी ऐसी नाइफ या तो कोई भी स्पून के सहारे हम इस क्रीम को ऐसे इसके ऊपर लगाएंगे। आपको जैसा मन करे, आपको जैसी डिज़ाइन में पसंद है आप वैसे ही बनाइए। मुझे ऐसा पसंद आया तो मैंने ऐसे बना लिया। ऐसे ही सारा क्रीम हम इसके ऊपर लगा लेंगे। ये जब पूरा बन के तैयार हो जाएगा तो दिखने में ये मस्त लगेगा। इसमें जितना क्रीम यूज़ हो जाएगा हो जाएगा, जो बाकी का क्रीम बचेगा उसको हम फेंकेंगे नहीं, उसका हम आइसक्रीम बना के खाएंगे। तो दोस्तों हमने ये सारा क्रीम इसमें लगा लिया है, देखिए कितना अच्छा लग रहा है। अब हम इसको थोड़ा और डेकोरेट करने के लिए, थोड़ा और अच्छा दिखने के लिए हम क्या करेंगे, जो ड्राई फ्रूट्स का पाउडर होता है वो हम इसके ऊपर ऐसे छिड़केंगे। देखिए ऐसे इसके ऊपर ऐसे रख देना है। आप देख सकते हो ये ड्राई फ्रूट्स पाउडर ऐड करने से ये और भी अच्छा दिख रहा है। तो देखिए हमारा ये Oreo biscuit sweet बनके तैयार है, कितना बढ़िया लग रहा है। ये देखने में जितना ही अच्छा अट्रैक्टिव लग रहा है, खाने में ही उतना ही मज़ेदार टेस्टी है। तो देखिए कितना अच्छा दिख रहा है। इसे देख के कोई नहीं बता सकता कि ये Oreo biscuit से बना है। आप चाहो तो इसको एक दो घंटे के लिए फ्रीज़ में रख के इसको ठंडा ठंडा खा सकते हो और इसको हम कम से कम एक हफ्ते के लिए स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो दोस्तों है ना बहुत ही यूनिक Different recipe. तो आप ये रेसिपी घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट में बताएं आप सबको कैसा लगा। तो दोस्तों अगर आज का ये रेसिपी आप सबको पसंद आया तो लाइक कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें और अगर मेरे channel पे नए आए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। Thank you.